इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग कर और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी Asterix CT 12.5 tablet दवाओं से मिलकर बना है जिसका इस्तेमाल hypertension यानि की high blood pressure के इलाज में किया जाता है यह रक्त वहिकाओं को आराम देकर और पूरे शरीर में रक्त पंप करने में हिरदय को अधिक कुशल बना कर काम करता है यह शरीर से अतिरिक पानी और कुछ electrolytes को भी निकालता है Asterix CT 12.5 tablet भोजन के साथ या बिना भोजन किये लिया जा सकता है लेकिन अधिक से अधिक लाब पाने के लिए इसे एक ही समय पर लें इसे आपके डॉक्टर की सलाह के रूप में लिया जाना चाहिए खुराक और आप इसे कितनी बार लेते हैं यह इस बात पर निर्भर करता है कि आप इसे किस लिए ले रही हैं कभी भी कोई खुराक न छोड़ें और बहतर महसूस होने पर भी उपचार का पूरा कोस पूरा करें यह महत्वपून है कि डॉक्टर से बात किये बिना यह दवा अचानक बन न हो क्योंकि इससे आपके लक्षन और खराब हो सकते हैं यह थकान रक्ट में पोटेशियम के स्तर में कमी, रक्ट चाप में कमी, रक्ट में क्रियेटिनिन के स्तर में व्रिध्धी और रक्ट में यूरिक एसिड के स्तर में व्रिध्धी जैसे दुश प्रभाव पैदा कर सकता है इस दवा को लेते समय खूब सारे तरल पदार्ट पीने की सलाह दी जाती है इस से चक्कर आ सकते हैं इसलिए जब तक आप यह न जान ले कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है तब तक गाड़ी न चलाएं या ऐसा कुछ भी न करें जिसमें मानसिक ध्यान केंद्रित करने की आवशक्ता हो इस दवा को लेते समय रक्ट चाप की नियमित निग्रानी की आवशक्ता होती है इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आप गर्भवती हैं या स्तनपान करा रही हैं अगर आपको कभी भी आपके रक्ट परिसंचरण में कोई समस्या हुई है या आपको लीव या किड्नी की समस्या है आपके डॉक्टर को अन्य सभी दवाओं के बारे में भी पता होना चाहिए जो आप ले रहे हैं क्योंकि इन में से कई दवाएं इस दवा को कम प्रभावी बना सकती हैं या इसके काम करने के तरीके को बदल सकती हैं विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद